हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आप पंजाब नेशनल बैंक में एफडी कराने की सोच रहे हैं तो आप ऑफलाइन कराएं या फिर हम ऑनलाइन अपने मोबाइल से ही कर दें। तो चलिए जान लेते हैं कि आखिर ऑफलाइन में और आप मोबाइल से करते हैं तो आखिर इन दोनों में क्या अंतर होता है, और आखिर अगर आप बैंक से कराते हैं तब अधिक प्रॉफिट होता है या फिर आप मोबाइल से करते हैं तब अधिक प्रॉफिट होता है। तो सबसे पहले चलिए जान लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने ये ब्रांच जाकर खुद से एफडी कराई थी और 2022 में ये एफडी कराई थी। आपको यहाँ पर देखने को भी मिल रहा है सब कुछ, जो कि पचास हज़ार रुपये की है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कराई थी 2022 में और इसी के साथ में जो इसकी एक्सपायरी डेट है वो है यानी कि 2024, ठीक है। कहने का मतलब है ये 2024 में जाकर ये कंप्लीट हो जाएगी दसवें महीने में, ठीक है। और मंथ चल रहा है अभी नमा, तो ये एक मंथ है इसके लिए, ठीक है। तो अगर आप बैंक जाकर अगर एफडी कराते हैं तो कुछ आपको इस तरीके का सर्टिफिकेट मिलता है प्रूफ के तौर पर कि आपने पंजाब नेशनल बैंक में एफडी कराई है और इतने की कराई है, इतने समय से इतने समय के लिए। तो इसमें आपको सारी जानकारी मिल जाती है कि आखिर आपको ब्याज यहाँ पर यानी कि कितना मिल रहा है, इंटरेस्ट रेट, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप एफडी कर रहे हैं तो आपको इसमें कितना प्रॉफिट होगा। अगर साल की हम बात कर लेते हैं तो आपको सात परसेंट या फिर छः पॉइंट अस्सी हो सकता है, इतना ही होगा, ठीक है। या फिर आपको कुछ बेस्ट ऑफर चलते होंगे वो आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जैसे कि अगर आप बैंक जाके करते हैं तो कुछ आपको इस तरीके का सर्टिफिकेट मिलेगा और आप बैंक जाते हैं तो आपका समय सिर्फ बर्बाद होगा। ये नहीं है कि अगर आप बैंक जाके ही एफडी करा रहे हैं तो वहाँ पर आपको अधिक वहाँ पर इंटरेस्ट रेट या ब्याज मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपके आसपास बैंक है तो आप जाके करा सकते हैं, जैसे कि थोड़ी बहुत दूर पर ही, ठीक है, पाँच छः सौ मीटर की दूरी पर, या फिर आपके दो तीन किलोमीटर दूर है बैंक तो आप मोबाइल से ही कर सकते हैं। मेरी जो बैंक है वो कम से कम यहाँ पर पाँच किलोमीटर दूर है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बैंक ना जाकर और मैं यहाँ पर अपने मोबाइल से ही एफडी कर देता हूँ। आप मोबाइल से किस तरीके से एफडी करते हैं, अगर हम आप बैंक जाते हैं और मोबाइल से करते हैं, दोनों का इंटरेस्ट रेट एक ही बराबर मिलता है। ये आपके दिमाग में चलता हो कहीं कि बैंक जाके कराएंगे तो अधिक इंटरेस्ट रेट मिलेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। और अगर आप बैंक जाते हैं आपका समय भी ख़राब होगा, पैसे खर्च करना भी पड़ सकते हैं अगर आप जा रहे हैं तो बैंक, ठीक है, क्योंकि किराया है और भी समय भी है। और यही काम आप मोबाइल से ही घर बैठे करना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको इस video में बताने वाला हूं, जो कि मैं खुद आपको डेढ़ लाख रुपए की यहाँ पर एफडी करके दिखाने वाला हूँ ए टू जेड जानकारी के साथ। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको अपनी अमाउंट दिखा देता हूँ, जैसे कि लॉग और यानी कि काफ़ी समय हो गया इसे ऑन हुए भी, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना दोबारा एम पिन एंटर कर देता हूँ।
मैंने यहाँ पर अपना दोबारा एम पिन एंटर कर दिया है। उसके बाद में सेविंग अकाउंट है मेरा और यहाँ पर देख सकते हैं एक लाख पचास हज़ार रुपये की जो कि अमाउंट है। और उसके बाद में यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है डिपॉजिट अकाउंट, ठीक है। इसमें मेरी पहले भी अमाउंट है, यानी कि पहले भी एफडी करी हुई है, ठीक है, जो कि देख पा रहे हैं चार लाख उनचास नौ सौ पचानवे रुपये, ठीक है। अब एफडी करने के लिए आपको यहाँ पर आप यहाँ से जा सकते हैं या फिर आप इसी पर सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में नीचे में आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा ओपन न्यू एफडी, ठीक है। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर मिल जाता है ओपन फिक्स्ड डिपॉजिट, ठीक है। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। इतना करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से आपका अकाउंट आ जाएगा। यहाँ पर जो आपकी अमाउंट होगी वो देखने को मिल जाएगी, कितने की आप करना चाहते हैं। तो मैं एक लाख यहाँ पर पचास हज़ार की करना चाहता हूँ, पचास, उसके बाद में इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार, दस हज़ार लाख, ठीक है। हाँ, एक लाख पचास हज़ार यहाँ पर हो चुके हैं। उसके बाद में यहाँ पर आ जाता है एफडी टाइप, यानी कि आप पाँच साल के लिए करते हैं, टैक्स बचाना चाहते हैं तो आप पाँच साल के लिए आपको जो पैसा है वो बॉन्ड हो जाएगा। आप पाँच साल से पहले पैसे को नहीं निकाल सकते हैं, भले ही चाहे कितनी भी इमरजेंसी क्यों ना हो। अगर आप नॉर्मल पे करते हैं तो आपका, आप कभी भी पैसा निकाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ बेस्ट ऑफर्स देखने को मिल रहा है, जैसे कि अभी जो पंजाब नेशनल बैंक के चल रहा है, यानी कि चार सौ दिन वाली में सात पॉइंट पच्चीस चल रहा है और तीन सौ डे में यहाँ पर मिल रहा है सात पॉइंट फाइव, ठीक है। और एक साल वाली में यहाँ पर कम मिल रहा है, देख सकते हैं। तो ये कुछ ऑफर्स हैं इनके खुद के लिमिटेड से, ठीक है। एक साल भी कर देते हैं ये वाला, ठीक है, इस तरीके से ये वाला कर देते हैं तो आपको यहाँ पर साठ हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये मिलेंगे, ठीक है। में आपको यहाँ पर मिल जाता है नो, ठीक है, तो आप नो पर ही रहने दीजिएगा, इसे ऑफ ही रहने दीजिएगा। यहाँ पर मिल जाता है ऑटो रिन्यू या फिर ऑटो क्लोज। तो इसका मतलब होता है कि जब भी आपकी जो डेट है, जैसे कि एक साल मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया है, अब ये एक साल यहाँ पर पूरी कंप्लीट हो जाएगी उन्नीस सितंबर को, ठीक है, ये कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद में ये ऑटोमेटो कट जाएगी, यानी कि क्लोज हो जाएगी एफडी और मेरे अकाउंट में पैसे आ जाएंगे, ठीक है। ये तुड़वाने के लिए मुझे बैंक जाना नहीं पड़ेगा। यहाँ पर मिल जाता है मैच्योरिटी, ठीक है, कहने का मतलब है एफडी इंटरेस्ट पेमेंट ऑप्शन, ठीक है। अगर आप मैच्योरिटी पे चाहते हैं या मंथली चाहते हैं, क्वार्टरली चाहते हैं, तो आप यहाँ पर मंथली भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आप मैच्योरिटी भी यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं मैच्योरिटी ही रहने देता हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पर जो आपका अकाउंट पे नॉमिनी है वो आपका यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएगा ऑटोमेटो ही, ठीक है। तो यहाँ पर हमें मिल जाता है व्यू समरी, इस पर हम सिंपली क्लिक कर देंगे।
व्यू समरी पर आप सभी सिंपली क्लिक कर देते हैं, बाकी की डिटेल आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी, जैसे कि अमाउंट है वो कितनी है, यानी कि एक लाख पचास हज़ार है, समय के लिए यानी कि ड्यूरेशन एक साल है, और अकाउंट नंबर है, इंटरेस्ट रेट है, इंटरेस्ट रेट अमाउंट वो आप यहाँ पर देख सकते हैं दस हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये मिलेंगे। टोटल अमाउंट आपकी यानी कि ऊपर वाली और ये वाली अमाउंट मिलकर आपकी साठ हज़ार चार सौ तिरसठ हो रही है। और ये अमाउंट जो मैच्योरिटी डेट है वो है 19 सितंबर 2025 की, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर सिंपली कंफर्म पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही सिंपली कंफर्म पर हम सिंपली क्लिक करते हैं, हमारे सामने टी पिन डालने का ऑप्शन आ जाता है, यानी कि ट्रांसफ़र पिन। और आप भूल गए हैं तो इससे रिलेटेड मैंने पहले ही video बना दी है कि आपको अपना टी पिन किस तरीके से दोबारा सेट करना है, ठीक है। अगर नहीं किया है तब भी आप कर सकते हैं उस video को देखकर, और आपने कर दिया है तब भी आप कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप भूल गए हैं तब, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना टी पिन एंटर कर देता हूँ। मैंने यहाँ पर अपना टी पिन एंटर कर दिया है। उसके बाद में आपके सामने देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ गया है। आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है डाउनलोडिंग। इसे डाउनलोडिंग पे सिंपली क्लिक करेंगे, आपकी एफडी है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर हो चुकी है। आप इसे यहाँ पर पीडीएफ फाइल में सेव कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर नेम दे देता हूँ pnb fd, इस तरीके से कर देंगे, ठीक है। अब वो हमारी यहाँ पर सेव हो चुकी है और हम यहाँ पर चलेंगे होम पर, ठीक है। होम पे जाने के बाद अब आप यहाँ पर देखेंगे जो हमारी एफडी है वो यहाँ पर शो होने लगेगी। अभी हुई नहीं है, कुछ समय बाद यहाँ पर शो होने लगेगी। उसके बाद में यहाँ पर हमें सेविंग अकाउंट पे जाते हैं, यहाँ पर हमारा जीरो जीरो दिखने लगेगा, ठीक है। तो देख सकते हैं जीरो जीरो दिखने लगा है। यहाँ पर आपको हो सकता है थोड़ा लेट देखने को मिले, ठीक है। तो आपको इसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपके पास पीडीएफ फाइल में आपने डाउनलोड कर ही ली है, कुछ ही मिनट बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी आपकी एफडी। पीडीएफ फाइल के लिए आप प्रिंट करा के रख सकते हैं अपने यादाश्त के लिए, ठीक है। या फिर आप समय समय पर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको बता दूं म्यूचुअल फंड में क्या अंतर है। म्यूचुअल फंड एफडी से हमेशा बढ़कर ही रिटर्न देता है, ठीक है। तो आप म्यूचुअल फंड में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इससे रिलेटेड मेरी पहले ही video है और आपको स्क्रीन पर भी video शो हो रही होंगी। तो इस video को आप देखकर और बहुत ही आराम से म्यूचुअल फंड में पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। मिलते हैं ना इस वीडियोस में।